Welcome to my channel rjvegkitchen. आज हम बना रहे हैं maggi, वो भी बटर वाली maggi जो होती है ना, उसे बहुत अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है और कोई भी बनाए तो उसकी अपनी रेसिपी जो होती है वो अलग ही होती है। तो आज मेरी एक बटर वाली रेसिपी देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। इस तरीके से बनाएंगे तो आपको maggi भी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बटर डाल दिया और बटर मेल्ट हो चुका है और मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई ऑनियन। हम इसमें कोई ज़्यादा वेजिटेबल्स का यूज़ नहीं करेंगे, बस ऑनियन और टमाटो का ही यूज़ करेंगे। आप चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो बटर वाली maggi होती है ना, मैं इसमें बस ऑनियन और टमाटो का ही यूज़ करती हूँ। ऑनियन हल्के से सौटे हो गए हैं, अब मैं इसमें टमाटो डाल देती हूँ। साथ में डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच सब्जी मसाला और एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ नमक। मैंने ना यहाँ पर जो भी मसाले लिए हैं वो मैंने जो वेजिटेबल्स लिए हैं उसी के अकॉर्डिंग लिए हैं, क्योंकि हमारे maggi में तो ऑलरेडी सारे मसाले होते ही हैं उसके अकॉर्डिंग, तो हम जो एक्स्ट्रा डालेंगे उसी के अकॉर्डिंग मसाले भी ऐड करेंगे। तो अब हम इसको अच्छे से पकने के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे ढककर छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए, बिल्कुल धीमी आंच पे। यहाँ पर मैंने चार पैकेट लिए maggi के। मैं दो पैकेट को इस तरीके से क्रैश कर लूँगी और दो पैकेट बिल्कुल साबुत रखूँगी। ऐसा करने से हमारी maggi जो होती है ना वो बहुत अच्छे टेक्सचर में आ जाती है। तो इस तरीके से मैं कर लेती हूँ। आप पे डिपेंड करता है, आप चाहे तो सारी तोड़ के डालें या आप पूरी की पूरी साबुत भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा टेक्सचर अच्छा लगता है जो इस तरीके से बन के आता है। तो मैंने यहाँ पर maggi डाल दी है चार पैकेट, और चार पैकेट के हिसाब से मैं चार कप जो है वो पानी ऐड करूँगी। हम जितना भी maggi लेते हैं उसी के अकॉर्डिंग हमें पानी लेना होता है। अब मैं इसे ढककर रख देती हूँ। उबाल आ गया और अब हमें इसे पूरा खोल कर ही पकाना है, ढक के हम अब नहीं पकाएंगे। पानी सूखने तक पकाएंगे जब तक हल्का सा पानी ना सूख जाए। और जब हाफ कुक हो जाएगा तब हम इसमें maggi का मसाला ऐड करेंगे। पहले maggi का मसाला मैं ऐड नहीं करती हूँ, क्योंकि बाद में ऐड करने से क्या होता है ना, उसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है maggi के मसाले का। तो हाफ कुक होने पे मैंने maggi का मसाला डाल दिया है और हम इसकी ग्रेवी को थोड़ा और थिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर maggi अच्छे से पक चुकी है सर्व करने के लिए, और मैं इसमें डाल रही हूँ इसके टेस्ट को और बढ़ाने के लिए बटर, क्योंकि मैं यहाँ पर बटरी maggi बना रही हूँ तो बटर तो बनता ही है, तो दबा के बटर डालेंगे और बहुत टेस्ट आएगा हमारे maggi में। देखिए maggi का कितना अच्छा टेक्सचर आ रहा है। ये पता है किस वजह से आ रहा है? जो मैंने दो पैकेट तोड़ के और दो पैकेट साबुत रखे थे ना, उसी से धनिया पत्ती डाल देते हैं इसमें। और अब हमारी maggi बिल्कुल तैयार है बनके सर्व करने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं सर्व करना। और maggi की रेसिपी आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कीजिए, चैनल पे बने रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।